अधिर वहीर और मैं हूं मोईज जाफ्री और आप देख रहे हैं Agenda 360 लाइख अधिर वहीर वेल्कम तो Agenda 360 विवेवर्स यह हमारा पहला शो है अलताव असेन साब के तीन गंटे के शो के बाद जो के कल हमने देखा सब ने देखा, Uninterrupted देखा, Commercials को डाइवर्ट करके देखा, हमारे साथ आज हमारे महमान है हैदर अबास रुज़ी साहब, we are very lucky to have him, thank you very much हैदर साहब पहले मुझे जी जारा पिताएगा, इसमें बड़ा एहम ऐलान होना था अलताफ साहब की स्पीच में, वो इन दी एंड क्या निकला तो देखी नहीं पूरी खायर तरीक के प्रेस कांफरेंस, वरना आपको बहुत अच्छी तरह अंदादा हो जाता कि जो एक मुल्क तोड़ने की साज़िश गुजिश्टा दस बरसों से हो रही है, उसके तमाम सुबूत और शभायत फराम किया खायर तरीक जनाब अलताफ साहब सर लेकिन हैधर साब मैं यही जानना चाहरा हूँ कि बेशक उन्होंने वो सारी चीज़ें रख दी सामने जिससे लगता है कि कोई ना कोई सोच अमरीका में हो सकती है कि यह मल्क तोड़ा जाए, लेकिन जो इल्जाम एक्चुली अलताफ भाई पे लगाया गया था, वो तो और ना मेरे ख्याल से ऐसी कोई मशरूत बात थी कि कारे तरीक को जनाब डॉक्टर जल्फगार मिर्जा साब की बात का जवाब देना ही था, तो जाहिर है जो कुछ डॉक्टर जल्फगार मिर्जा साब ने फरमाया, वो उनका अपना पॉइंट अफ यू है और जो MQM को औ जनाब अल्फगार तरीक जनाब अल्फगार मिर्जा को कहना था, उन्हों ने अपनी बात कही, वो इससे मशरूत नहीं था, कि डॉक्टर जल्फगार मिर्जा की बात के जवाब देना जूरूरी होगा। ये CIA ने, ये पब्लिक प्रॉपर्टी है 1998 से, और ये CIA ने जो आपका सेंट्रल मौकफ था, कि भई दुनिया भर की साधिश है, कि पाकिस्तान को तोड़ना है, ये उस पे उतरता नहीं है, क्योंकि ये मैप एक प्रेडिक्शन है, CIA की और अमेरिकन इंटेलिजिंस एजेंसी इतने नाम है, मिशेल चौसवडॉफ्सकी, ये डॉक्टर हैं लेकिन एकनॉमिक्स के डॉक्टर हैं, और यूनिवर्सटी ऑफ ओटवा में प्रॉफेसर ऑफ एकनॉमिक्स हैं, और ग्लोबलाइजेशन की एक कमिटी को चेयर करते हैं, तो उनकी मैं क्यों सुनू पाकिस्ता के बारे में, और इन्होंने जो बातें लिखी हैं, अल्ताव उसन्थाहएं बड़ी तारीफें की आईसाई की, लेकिन ये जो डॉक्टर साब हैं ये फर्माते हैं कि मौतरमा को आईसाई ने मारा था, और फिर ये फर्माते हैं, इसी ब्लोग में जो आपने मुझे दिये है ये फर्माते हैं कि ISI मारने के अलावा ISI CIA का एक extended arm है और फिर फर्माते हैं कि Al-Qaeda भी ISI की अपनी है तो इनकी मैं बाते क्यों मानूँ और ये एक blog है सर मैं भी चला सकता हूँ मैं अपना नाम डॉक्टर मुईज जाफर डॉफसकी अगर रख दूँ और फिर मैं ऐसी बातें लिखना शुरू हो जाओं तो ये सच थोड़ी होंगी देखिए जो conspiracy हैच हो रही है अगर वो आप तमाम documents और तमाम तफसीलात देखें तो वो 1998 से लेकर 2010 और 2011 तक के document कायरे तरीक ने दिखाए हैं जो ना सिर्व मुक्तलिफ ब्लॉग से हैं मुक्तलिफ एहम शक्सियात के हैं ये तो आपने एक refer कर दी और जाहर है कि अगर उस तुन तफसीलात में उन डीटेल्स में जाने का time शायद उस तरीके से नहीं था क्योंकि बहुत सारे aspects को cover करना था मगर उसको 1998 से लेकर अगर 2011 तक तवातर के साथ ये चीज़ें चलती चली आ रही हैं तो पिर यकीना उसको हवाम के सामने रखना जरूरी है और इस बात से तो ये बात तो कोई धकी चुपी है नहीं कि अगर इस तरह की चीज़ें हो रही है कि इंड़ करेंश मौद है तो फिर उसको आपको किसी ने किसी एंगल पर डील तो करना पड़ेगा ठीक है सर लेकिन ये अब क्यों डील करने की जरूरत महसूस हुई ये तो बहुत अर्से से public domain में है ये बात दीके बात जरूरी इस जनाब अलताब हुसेन ने ये सारे डॉक्यूमेंट्स पाकिस्तान की उस घरीब अक्सरियत को दिखा दिये जो शायद ना इन डॉक्यूमेंट्स को उस तरह पढ़ सकती है ना सुन सकती है ना उन तक रसाई असल कर सकती है तीक बिल्कुल यही पॉइंट था यही मैं सोच करते हैं लेकिन उसकी एक वजाए है सर अघवार होते है बहुत से जबाशन सहाफ ने एक आइडिया को पेश कर दिया सबंसाथन लेकिन घलती जहां हम पॉइंट आउट कर रहे हैं वह यह है कि उसके अंदर यह उपिनियन मिला दिया गया कि ये लोग चाहतें हैं ये साधिश नहीं है ये बहुत इूसलिक आउट तेर सारी ईंटेलिजन्स एजनसीथ दुनिया की कहती है ये पाकिस्ताइएव को छोंसर इजाइव नहीं करतें महाजर महाजर की बात करता है सिंधी सिंधी की बात करता है बलोच बलोच नैशनलिस बन चुका है और पक्तून जो है वो सिर्फ अपनी नेशन का नाम रख के खुश हो गया है तो सर वो देखते हैं ना कि ये शायद मुल्क सर्वाइब ना कर सके और इसके ऐसे ऐसे खिते बन जाएं अब इसको आगे अगर इस तरह पेश कर दिया जाता जिस तरह प्रोग्रेसिव थी बहुत प्रोग्रेसिव थी पहले 30 मिनट अलतावसें साब की स्पीच के तो फिर बिल्कुल दुरस्त हो था एक फैक्ट बयान कर दिया जाता जो पहले इंटरनेट पे था और अब अवाम के सामने रख दिया गया ये कहना कि ये इनकी साज़िश है और मैं आपको इससे अगाह कर रहा हूँ सर ये दो कदम आगे नहीं चले गए फिर आइक्चुल फैक्ट से मुईज मेरे खाल से पाकिस्तानी अवाम का रविया या यूं कहना चाहिए कि जो उनकी बेखबरी है 1971 के वाकियाद भी आप से ढखे चुपे नहीं है जब तक 16 दिसंबर सर पर नहीं आ गई पाकिस्तानियों का रविया यकीन यही था कि ना पाकिस्तान टूट सकता है पाकिस्तान ना काबल तस्खीर है मगर ये एक कड़वी हकीकत है कि ये जो पाकिस्तान मेरा और आपका है ये बाकी मानदा 46 फीसद पाकिस्तान है और 54 फीसद पाकिस्तान हम खो चुके हैं और अगर जो कांस्परिसीज हैच की जाती हैं मेरे इस मुलक के लिए और जो बैनलाकवामी चीज़ें चलती रहती है जरूरी है कि कबल अज़ वक्त वो पाकिस्तानी अवाम तक पहुँचाई जाएं और उनको ये भी बताया जाए कि इसके हल क्या है माजरत खताकलामी की आप लोग खुद कह रहे हैं कि 54% पाकिस्तान पॉपिलेशन वाइज जा चुका है सर आपको भी पता है ये कोई कंस्पिरिसी नहीं थी ये इसलिए था इसलिए हम नफरत करते थे उस 54% पाकिस्तान से और जबर करते थे उनके उपर और एक बकाईदा जै पाकिस्तान के खिलाफ साज़श होने की जरूरत नहीं है हम खुद साज़शी बहुत हैं खली अगर आप अगर आप इतराफ कर रहे हैं तो मुझे इसमें कोई इखतलाफ नहीं होना चाहिए मगर हम ये समझते हैं कि जो हमने वक्त की जरूरत को समझा वो अवाम के सामने रखा और अगर जल्फिकार मिर्जा साब ऐसा इनकिशाफ नहीं करते अपनी प्रेस कांफरंस में तो क्या फिर भी इस बात की जरूरत पढ़ती कि इसकदर पुराने मसविदे का सहारा लेते वे इस तरह के इनकिशाफ किया जाए कि एक साज़िश हो रही है पाकिस्तान को तोड़ने की इस खदर पुराना मसविदे अगर 2010 और 2011 के डॉक्रिमेंट्स आपके सामने रखे जाएं और आप उसको फिर भी पुराना कहें तो मैं क्या क्या सकते हैं बाराल इस पे आपका जवाब आगया है एदर साब मैं थोड़ा सा इस पे बैक ट्रैक इसलिए करना चाहूंगा because context is everything डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा साब की press conference एक हुई थी वहां से प्लीज अगर हम शुरू कर सकें सिर्फ मुझे आप ये बता दीजे आपके ख्याल से क्या डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा साब आसिफ जर्दारी साब सदरे पाकिस्तान से मिले हुए थे जब उन्होंने ये किया आएसाइ से मिले हुए थे जब उन्होंने ये किया दोनों से मिले हुए थे जब उन्होंने ये किया या फिर उन्होंने वाकिए इंडिपेंडिन्टली एक्ट किया पहले तो इस पे बताईए आपका क्या मौक्य फिर मुझे ऐसा लग रहा है शायद मैं गलत भी हूँ मगर मुझे ऐसा लगता है कि जैसे वो इन तमाम चीजों में तन्हें तन्हा है सर अगर वो तन्हे तन्हा है तो तो आपके लिए लौटरी है अन दे लौग रान क्योंकि अगर वो तन्हे तन्हा है और वो लियारी से बदीन तक बेशख स्ट्रॉंग भी होते जाएं अन्टी एमक्यों स्टांस पे सिंधी स्पीकिंग वोट भी थोड़ा ले ले लें लियारी का वोट ले लें तो पीपल्स पार्टी को वो इसकदर कमजोर इस हद तक तक तो करी देंगे कि वो उन्हें आपकी ज़रूरत पढ़ जाएगी कल को हकूमत बनाने की असल में दो नकाथ उसमें बہत अहम है थर और वो दो नकाथ अहम ये है कि एक पार्ट उनकी त्माम तकारीर में और प्रेस कानफरंसेंज में दौशामात का है और दूसरा पार्ट जो है वो अत्राफ आप़ात का है और बाज इत्राफात इतने खौफनाक हैं कि जिनके बारे में सोचते हुए भी कमसकम मैं लरज रखता हूं मिसाल के तोर पर तीन लाक असलाहा लाइसंस का दिया जाना मेरे खैल से पाकिस्तान के किसी भी वजीर的 दाखला ने सूबह सिंध में कभी भी किसी को तीन लाक लाइसंस नहीं दिये होंगे जिनका कोई रैकोर्ड मौझूद नहीं है और ये कह कर दिये हूँ कि ये मैं शादी बेया में चलाने के लिए नहीं दे रहा बलके ये कह कर दी हूँ कि मैं एक के बदले पांच मारूंगा ये जो प्राइविट आमी डिवलब की है डॉक्टर जुल्फकार मिर्जा ने खुदा रखास्ता अगर ये कराची में लियारी से लेकर बदीन तक जैसा कि आप कह रहे हैं कि अगर ये प्राइविट आमी इस्तेमाल होती है तो फिर मैं ये सोचकर लरस जाता हूँ कि उसके बाद क्या होगा रजी साब आप उनकी आदी बात मान रहे हैं सर ये अजमल पहाड़ी की क्लारिफिकेशन भी आपकी तरफ से आई कि वो आपका कारकुन है आप J.I.T. जब तालिबान को पकड़ती है तो आप सबसे पहले उसको मानने वाले होते हैं रेंजर जब आपरेशन करती है लेयरी में से अकूबत खाने निकलते हैं आप सबसे पहले मानते हैं यूसफ प्लाजा मेंसे अगर वो कहते हैं अकुबत खाना निकला है तो आप मानते नहीं हैं और फिर उसी जे आइटी रिपोर्ट को जब वो अजमल उर्फ पहाडी को कहते हैं कि जी इसने काई इसने 110 लोग मारे हैं तो आप उसको भी नहीं मानते हैं तो ये डूल स्टैंड जिनका लबो लहजा मुझे बात कम्लीट करने दे जब आप एक सवाल में चार सवाल किया करें तो फिर सुनने का भी थोड़ा सा होसला रखा करें प्लीज बहुत आसान है आपके लिए सवाल उचाल देना मगर जवाब देना मेरी जिम्मेदारी है तो इसलिए आप प्लीज मुझे सुना करें अगर आप एक सवाल में चार सवाल कर रहे हैं तो पहली बात ये कि हमने जियाइटी के लिए कहा है कि उसको कोर्ट में थाबित करना होगा दूसरी बात ये कि वो जियाइटी डॉक्टर जुल्फिकार मिर्जा के दौर में विजारत दाखला में बनाई ग बलके वो मौझूदा रिजीम में रेंजर्स ने निकाले हैं और नमबर चार जो आपने इल्जाम लगाया है कि यूसफ प्लाजा में कोई टॉर्चर सेल निकला ये इनतहाई लगव है और इसकी कोई अगर एक फुटेज आपके पास या तो निकाले वरना फिर आप इस पर प्रोडूस इट तो इन फ्रंट अफ पीपला पाकिस्तान इसी तरह एक इल्जाम था अलतावजान साब ने खुट का था कि मेरे पास खुट के पास प्रूफ नहीं है लेकिन उन्हों ने फिर भी पुट इन फ्रंट अप प्रूफ नहीं है और आप प्लिटिकल लीडर है औ पिर आप बात ना करें और इन्तिजार करें उस वक्त तक जब तक आप सुबूत नहीं ले से हैं हैदर साब असल में तो जियाइटी कुछ साही निकलती हैं कुछ नहीं और ये कोर्ट का काम तो होता है लेकिन जब एक बहुत हाई प्रूफाइल यानि कि आपकी जैसी पुल एक पुलिटिकल डिबेट की हद तक उचालता है तो क्या आप उसको समझते हैं कि ये मीडिया जयाती कर रहा है क्या इस पे बात पड़िक डूमें में जब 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 आप माशालला एक पड़े लिखे आदमी हैं एक शरीफ खांदान से तालुक रखते ह एक मौजज़ पेशे से वाबस्ता हैं आप एक वकील हैं अगर मैं सूबे का वजीर दाखला बन कर आपके खिलाफ कोई G.I.T. बनाऊं तो क्या मुझे इस बात का हग पहुँचे गा कि इल्जाम साबित होने से पहले ही मैं आपकी करेक्टर असेसेनेशन करने लगूँ या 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 ने कि अगर आप पर इल्जाम थाबित होने से पहले मैं आपको चार्ज फ्रेम करूं मैं आपको सौ अदमियों का कातिल बताऊं मैं आपको पुलीस से तशद्दुत करवा कर वो वीडियो प्रेस लीज आपकी जारी करवाऊं और उसके बात कहूं कि हैदर वहीद इस किसम के आदमी है तो आप ये समझते हैं बहसियत वकील के मेरा ये कदम जिस्टिफाइड होगा जिसको सुप्रीम कोर्ड ने इंतार सस्थी के साथ सुनग किया है लेकिन एक पुलिटिकल एरीना अलग होता है सर और एक कोर्ट अफला अलग होता है उनने कोई वातु की आप कहरें कर दो कोई कर सकता है जो अजमल के खिलाफ मुकदमात हैं वो सियासी नौइयत के नहीं हैं वो फौज़दारी नौइयत के हैं और उस हद तक डेफिनिटली फाइनल फैसला अदालत ही कर सकती है इसमें कोई शक नहीं है लेकिन हैदर साब मुझे लगता है कि MQM एक बात आजकल थोड़ा सा या तो जानके मिस कर रही है या वैसे मिस कर रही है मुझे आप ये क्लियर करें कि आप इतना दिल छोटा इस बात पर क्यूं करते हैं कि जुल्फिकार मिर्जा साब को तो आप कुछ नहीं कह रहे और MQM को कह रहे हैं अब उसमें इंटरिस्ट और ये देखना कि उसकी इंटेग्रिटी और उसके करेक्टरिस्टिक्स उसके एक्षिंज में ज्यादा इंटरिस्ट लेना वो मीडिया की एक मजबूरी है बिकाज मीडिया अकासी करती है लोगों के इंटरिस्ट को people are more interested in NQM and less interested in Dr. Zulfikar मिर्जा उनके एतिराफाद आप बिल्कुल टी कहा रहा हूं I do understand कि जो आपका point of view है I do understand मगर मैंने इस बात का सहारा लिया कि आप वकालत के पेशे से वाबस्ता हैं और आप वोर्ट को बहुत अच्छी तरह समझते हैं लहाजा जिस तरह आपने अभी फरमाया कि every person supposed to be innocent until unless proven guilty in the court of law अगर ऐसा है तो मैं यही कहूँगा कि आप इस बात का इंतिजार कीजे GITs बनी हैं GITs बनती रही हैं और मौजूदा सुरतियाल अगर बरकरार रही तो फिर GITs बनती रहेंगी भी मैं सिर्फ यह जवाब दे दें कि अगर यह बात किसी quarter से लाई जाती है अब उसको anchor या media सामने लाती है और फिर आपको मौका देती है कि आप यही बात कहा दें कि look these are GITs are politically motivated और court इस पर final फैसला करेगा और आप भी यह बात कह देते हैं यह एक media पे इसकी बात हो जाती है तो इसमें क्या मुझाइका है आपने भी तो अपना मौका दे दिया अगर तो एक ऐसी GIT बनती है जो हैदर वहीद के against हो ने लेकिन आपका जवाब आगिया ना आपके मुझा जावरी उसको defend कर लें तो आपके ख्याल में यह कोई बेहतर बात है यह नहीं है और एक ऐसी सूरत हल में जबके सुप्रीम कोर्ट ने अपने सुमटो में भी इस बात को सनब किया है कि यह जो तरीके कार है कि लोगों को पुलीस के सामने इतराफात करके उनकी वीडियोस को रिलीस करना और यहां तक कि सुप्रीम कोर्ट क्या observation है कि पुलीस के सामने इतराफ की आहिमियत क्या है आपको पता है कि जो पुलीस के सामने इतराफ है अगर वो 164 में convert नहीं होता तो उसकी कोई हैसियत नहीं है ठीक है रिजी साब ठीक है यहां से आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा वकील मैं भी हूँ वैसे लेकिन यह अजमल पहाड़ी से अगर आगे बढ़ें और अलताफासें साब की एक statement जिसमें मैं खाल से उनके तरीकाँ से मैं अगर if I don't agree वो एक मेरा personal business है लेकिन उनकी speech में अक्सर जो हिस्सा था वो moderation का था और progressivist था और वो support करना चाहिए सरानने के काबल था लेकिन उनने जो एक बात कियों मुझे समझ नहीं आएं आप उसकी फ्लीज वज़ाद कीज़ेगा यह एक बहुत पुरानी डिबेट है मुईस और यह आपने academic बात छेड़ी है इसलिए मैं जरूर चाहूँगा कि इसका जवाब देना चाहूँ आपको याद होगा कि एक जमाने में जब MQM बात करती रही कि वो तमाम पाकिस्तानी जो मश्रिकी पाकिस्तान में स्ट्रेंडिड है और आज भी पाकिस्तान के नामपर्ज रेड क्रोस के केमपों में आबाद है उनको वापस पाकिस्तान लाकर आबाद किया जाए तो कुछ निटोरियस ऐलेमेंट ऐसा था जिन्होंने इस बात की शदीद तरीन मुखालफत की और उन्होंने बाकाइदा दीवारों पर नारे लिखे के बहारी ना कपन उसके खिलाफ हमारा आर्ग्यूमेंट हमेशे से ये रहा है कि एक बहुत बड़ी तादाद में अफगान बाशिंदे जो के पाकिस्तानी नहीं है वो एक बहुत बड़ी तादाद में आकर पूरे पाकिस्तान में और खास तोर पर कराची में आबाद हुए तो उसके उपर तो कोई आखाई गई और वो मिलियन्स में थे और जबके वो तमाम पाकिस्तानी जो के इस पाकिस्तान में स्ट्रिंडेड है वो तीन से चार लाक थे तो उसके उपर यह पूरी एकैडमिक डिबेट है और इसके उपर जो डिबेट चल रही है वाच तक खायम है तो आप ये कह रहे हैं कि आपने नफरत का इज़ार पश्टूनों से नहीं किया बलके अफगानों से किया ये ठीक है तेखिए जो अकैडमिक डिबेट है बात ये ही की जाती है कि सिंद की कॉंसेंट्रेशन को खराब किया जा रहा है उनका नारा ये है कि जो मुकामी सिंद के लोग है या पुराने सिंद के रहने वाले हैं वो डिमोग्राफिक्स को तबदील कर रहे हैं सिंद की और उसमें एक बहुत बड़ा इचारा MQM या आप ये संगें के उस दोर के उर्दू बोलने वाले जो मचरिकी पाकिस्तान या बंगलादेश में स्टरंड़िट थे उनके खिलाब बाकाइदा एक ऐसी बात की गई थी रजी साब हमें एक ब्रेक भी लेनी है सर उनको fear of foreigners है, strange चीज़ों से उनको डर लगता है और अजीब औ गरीब बातें इसलिए करते हैं एक उनके अंदर रंज औ गम है, गुस्सा है, एक जहर सा भरा हुए लेकिन सब पर आपकी तरफ से जवाब आया अलताव जान साब ने का ये सब जो हैं दुल्फगान मिर्दा साब, आप भी काफी जनफ़ोबी ते हैं मेरे खाल से उसकी वज़ात कायरे तरीक ने कर दी थी और कैटेगोरिक लिए एक अलग पीस उस बात के लिए किया था तो मैंने ही समझता कि जब कायरे तरीक की जानिब से एक बार एक स्टेटमेंट आया और उसकी वज़ात आई तो मैं मजीद उसको डिबेट करें लेकिन फिर कल भी तो जनफ़ोबी आ गया इसकी बात करेंगे एक ब्रेक के बाद जुजी साब मैं साथ रहेगा तैंक यू बेर मुच वंस अगें पर जोइन आपकी राय क्या है आप इस शो को फिर से देखना चाहते हैं या फिर इफ यू वन तो जिस्टाट इबेट फेस्बॉक.com slash Agenda360 बाक दियू अफर ब्रेक